अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। जी तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने ऐसे जुगाड़ लगाए हैं कि इस वीडियो को देखने के बाद ना सिर्फ आप लोग अपने टाइम की बचत कर पाएंगे, पैसों की बचत कर पाएंगे और अपने काम इजी से इजी करते चले जाएंगे। तो ऐसी कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं, तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली tip,
Tip number 1.
अगर आप लोगों ने अपने घर का चूल्हा साफ़ करना है अच्छी तरह से, अगर बेसन साफ़ करना है, वाशरूम साफ़ करना है, तो इसको साफ़ करने के लिए इजी सी टिप यही है कि आप लोगों ने दो टेबल स्पून हार्पिक पावर के ले लेने हैं, ठीक है। उसमें हाफ़ टेबल स्पून आप लोगों ने बेकिंग सोडा डाल देना है, उसको जो है वो अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे ये देखिए, अगर हम लोग जो है वो अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे ये पेस्ट बन जाएगा। तो ये भी आप लोग ऐसे यूज़ कर सकते हैं, चूल्हा साफ़ करने के लिए ये आप लोग यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों ने बड़ी मिकदार में बनाना है या जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कोई चीज़ साफ़ करनी है तो इसमें आप लोग जो है वो सर्फ भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो है वो थोड़ा सा यानी कि हाफ़ टेबल स्पून मैंने सर्फ भी डाल दिया था, उसको जो है वो मैंने अच्छे तरीके से मिक्स किया तो ये इस तरह से जो है ये पेस्ट तैयार हो गया। यकीन करें ये इतना जो अच्छा है वो काम करता है, इतनी इसके बेनिफिट्स हैं कि आप लोगों ने कोई भी जगह साफ़ करनी है तो आप लोग वो इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है वो अपना बेसन अच्छे तरीके से साफ़ जो है वो किया हुआ था, बट यहाँ पे मैं आपको मज़ीद करके दिखाऊंगी। आप लोगों को लाइट लाइट जो है वो धब्बे नज़र आ रहे होंगे, तो यहाँ पे मैंने जो है वो डाल देना है इसके ऊपर ही, ठीक है। ये जो मैंने पेस्ट तैयार किया था ये डाल देंगे इसके ऊपर इस तरह से। और बेसन को अगर आप लोगों ने साफ़ करना है, मैं अगेन कह रही हूँ, वाशरूम को साफ़ करना है, अगर चूल्हे को साफ़ करना है जो कि काफ़ी दिनों का जो है वो चूल्हा गंदा हुआ पड़ा होता है, तो इसको जो है वो साफ़ करने के लिए अगर आप लोग ये वाला पेस्ट बनाएंगे ना तो वो इजीली जो है वो तमाम धब्बे जो है वो उतर जाएंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, हल्के हल्के पहले जो है वो आप लोगों को ये धब्बे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे आप लोगों ने जो है वो लगा के तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देना है, चाहे वो वाशरूम है चाहे वो चूल्हा है। चूल्हा अगर ज़्यादा गंदा है तो उस पर आप लोगों ने पाँच से दस मिनट जो है वो आप लोगों ने इसी तरह से लगा के छोड़ देना है। यहाँ पे मैं आप लोग बेसन साफ़ करके दिखाऊंगी कि ये देखिए पहले किस तरह से जो है इसके ऊपर धब्बे थे, अब जो है वो तीन से चार मिनट मैंने लगाए रखा और फिर मैंने इसको साफ़ कर दिया और कितना जो है वो शाइन शाइनिंग वाला हो गया है। इससे जो है वो चूल्हा बहुत ज़्यादा शाइनिंग वाला हो जाता है, मार्बल बहुत ज़्यादा शाइनिंग वाली हो जाती है। अगर आप लोग जो है वो मार्बल पे लगाते हैं उसको चार से पाँच मिनट रखें, अगर आप लोगों ने जो है वो उसके ऊपर उसको अच्छे तरीके से साफ़ करें और मार्बल पे तीन से चार मिनट अगर लगा के छोड़ देंगे, उसको जो है वो पानी के साथ ही साफ़ कर देंगे, तो इससे ये है कि आप लोगों की मार्बल नीट एंड क्लीन हो जाएगी। इससे आप लोगों के घर वालों की बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ होगी। और यकीन करें कि ऐसी जो है वो छोटी छोटी टिप होती हैं जो कि आप लोगों के घर को बहुत ही खूबसूरत बना देती हैं।
Tip number 2.
टिप नंबर टू यही है कि अक्सर मैंने देखा है कि बेचारी ख़वातीन जो कि घर में काम कर रही होती हैं और उनके पास कोई होता भी नहीं है, तो बाज़ औक़ात माचिस जो है वो पानी में गिर जाती है, ठीक है, गीली हो जाती है और उनके घर में जो है वो आग जलाने के लिए कुछ होता ही नहीं है। ये एक माचिस होती है जो कि वो भी गीली हो जाती है। यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे ये माचिस गीली हो गई है, अब ये माचिस जलेगी नहीं। ये देखिए मैंने खुद आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाया, यानी कि माचिस को मैंने जो है वो गीला किया इस तरह से और डिबो के, और फिर जो है वो माचिस जल ही नहीं रही है। अगर आप लोगों के पास फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कुछ भी गर्म पड़ा हुआ है, यहाँ पे मेरे पास जो पड़ा हुआ था गर्म तवा था, यानी कि मैं रोटियाँ बना रही थी और जल्दी में जो है ये माचिस जो है वो गिर गई पानी में और चूल्हा भी बंद हो गया, ठीक है। ये हुआ। तो अगर आप लोगों के साथ या आप लोगों के चूल्हे के ऊपर अगर कोई देगची गर्म पड़ी हुई है तो उसके ऊपर रख के, अगर कुछ भी चूल्हे के ऊपर नहीं पड़ा हुआ गर्म, तो आप लोगों ने क्या करना है, इस्त्री को जो है वो चला के इसको जो है वो अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है, ठीक है। जब अच्छे तरीके से गर्म होगी ना तो ये जो है वो खुश्क हो जाएगी, खुश्क होगी तो आप लोगों की माचिस जो है वो अच्छे तरीके से जल सकेगी। ये देखें यहाँ पे जो है वो मैं दिखाऊँगी, ये माचिस जो है वो हमारी जल गई और हमारा जो है वो काम इजी हो गया, ठीक है। और
Tip number 3.
Tip number three यही है और सबसे अहम टिप भी कह लें कि अक्सर मैंने देखा है कि ख़वातीन के पास चूड़ियाँ जो बहुत ज़्यादा होती हैं, बट अगर उन्होंने कहीं जाना है और सिंपल सी चूड़ियाँ पहननी हैं तो उनको मिल ही नहीं रही होती, क्योंकि चूड़ियाँ काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से उनको जो है वो सेट करके नहीं रखा होता, तो वो बिखरी पड़ी होती हैं। यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों के पास जो है वो सेफ्टी पिंस तो हर किसी के पास ही होंगी घर में अवेलेबल, तो जब भी ख़वातीन के पास फ़ारिग टाइम हो तो आप लोगों ने पेयर बना के रख लेने हैं। यानी कि ये देखें, इसी की मैं एक साथ जो है वो चूड़ियाँ जो है वो मैं कलेक्ट करके एक ही तरह की एक ही पेयर बना के रख लूँगी, ठीक है। ये देखें इस तरह से जो है वो मेरे पास एक पेयर रेडी हो गया। इसको जो है वो मैं यानी कि सेफ्टी पिन लगा के रख लूँगी इस तरह से। इस तरह से जितने भी आप लोगों के पास चूड़ियाँ हैं आप लोगों ने उतने पेयर बना के रख लेने हैं। और इसको जो है वो अगर शूज़ वाला डब्बा है या किसी भी डब्बे में जो है ये तमाम पेयर बना के अगर रख लेंगे ना तो इजीली अगर आप लोग कहीं भी जा रहे हैं तो कोई सा भी अगर आप लोगों ने सूट पहना हुआ है और आप लोगों का दिल कर रहा हो कि सिंपल सी चूड़ियाँ हाथ में हों और अच्छी लगेंगी, तो इसलिए आप लोग जो है वो जल्दी में वेयर कर सकेंगे और आप लोग जो है वो दिल भी खुश हो जाएगा, मुतमईन हो जाएगा कि आप लोगों ने जो है वो एक अच्छा काम जो है वो करके रखा हुआ था कि एट ए टाइम आप लोगों ने इसको यूज़ किया और आप लोग जो है वो एक अजीब सी खुशी होती है। I hope आप लोग जब भी ये करेंगे ना तो आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा जो है वो खुशी होगी। ये देखिए इस तरह से मैंने जो है इसकी तीन से चार पेयर बना के रख लिए थे, क्योंकि मेरे पास यही जो है मैं यूज़ करती हूँ, यानी कि मैं इतनी कम चूड़ियाँ जो है वो पहनती हूँ, अदरवाइज़ जो है वो मैं कांच की चूड़ियाँ नहीं पहनती इतनी।
इस वीडियो की सबसे अहम टिप यही है कि बाज़ वक़्त मैंने देखा है कि मक्खियों का मौसम होता है तो बेचारी ख़वातीन या कोई भी अगर घर में मौजूद है या ख़वातीन काम करते वक्त भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो रही होती हैं, तो मक्खियों से और मच्छरों से बचने के लिए क्या करना है, स्पेशली मक्खियों से बचने के लिए आप लोगों ने एक सुई ले लेनी है, एक धागा इस तरह से जो है वो धागा डाल देना है सुई के अंदर और एक प्याज ले लेना है, प्याज को इस तरह से कट कर लेना है आप लोगों ने और धागे को जो है वो इस तरह से डाल के आप लोगों ने इस तरह से डाल लेना है और प्याज के जो है वो इस तरह के पीसेस कर लेने हैं छः से सात और आप लोग जो है वो धागा में डाल के ये प्याज किसी भी जगह लटका देंगे। इससे ये होगा कि आप लोगों के घर में मक्खियाँ नहीं आएंगी, ठीक है, क्योंकि मक्खियाँ जब भी आ रही होती हैं ना तो घर जो है वो बहुत ही अजीब लग रहा होता है, मक्खियाँ हों और फिर जो है वो वहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा होता कुछ भी। तो इस वजह से मक्खियों से बचने के लिए आप किसी ऐसी जगह पे जो है वो लटका दें जहाँ पे जो है वो ज़्यादा मक्खियाँ आती हों, या अगर आपके घर में दो से तीन जगह पे भी ये लटकाया जा सकता है और मक्खियों से बचा जा सकता है। I hope आपको ये वाली मेरी जो है टिप बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी, क्योंकि आजकल वैसे भी मक्खियाँ बहुत ज़्यादा आ रही होती हैं, तो इसे बचने के लिए आप लोगों ने यही करना है। और आप लोगों को ये वाली मेरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स में और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा ये वाली मेरी वीडियो कैसी लगी। I hope आप सबको ये अच्छी लगी होगी। मेरी नेक्स्ट वीडियो का आप वेट कीजिएगा। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।